Mutual fund से पैसे बनाने के लिए सिर्फ Mutual Funds में ही इन्वेस्ट करना जरूरी नहीं होता, सही Mutual Funds का सिलेक्शन ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि पिछले कुछ सालों में कई Mutual Funds ने अपने इन्वेस्टर को कंगाल बना दिया है। तो इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि सही Mutual Funds को सिलेक्ट करने के लिए किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। किसी भी mutual fund को सिलेक्ट करने से पहले आपको उसकी कैटेगरी के बारे में पता होना चाहिए। सेबी के रूल्स के तहत हर mutual fund हाउस को डिफरेंट कैटेगरी के mutual fund की स्कीम को प्रोवाइड करना होगा। किसी भी Mutual Funds को कैटेगरी वाइज सिलेक्ट करने से पहले आपको इन तीन चीज़ों का पता होना चाहिए। पहला, आपका इन्वेस्टमेंट गोल। दूसरा, टाइम फ्रेम, यानी कि आप उस mutual fund में कितने समय तक इन्वेस्टेड रह सकते हैं। और तीसरा, last but not the least, आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी। इन तीनों पॉइंट्स को ध्यान में रखकर आप यह डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सी कैटेगरी के mutual fund में इन्वेस्ट करना है। यह तो था कैटेगरी को सिलेक्ट करने का तरीका। अब यह जानना भी जरूरी है कि कैटेगरी के अंदर किस कंपनी के mutual fund को सिलेक्ट किया जाए। Best mutual fund को सिलेक्ट करने के लिए उस Mutual Funds के बारे में बहुत सी चीज़ों को जानने की जरूरत होती है, जिसमें पहला है फंड परफॉर्मेंस। Mutual fund का कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, जिसके लिए last three to five years का परफॉर्मेंस चेक करना होता है। अगर उसके थ्री टू फाइव ईयर्स का सी ए जी आर अच्छा है तो mutual fund को अच्छा माना जाता है। और इसमें दूसरे नंबर पे आता है परफॉर्मेंस ऑफ ए एम सी, यानी कि assets management company. Mutual fund की स्कीम को लॉन्च करने वाली ए एम सी की पास्ट परफॉर्मेंस अच्छी है तो यह माना जा सकता है कि mutual fund के रिटर्न भी बेहतर ही मिलेंगे। और इसमें तीसरे नंबर पे आता है एक्सपीरियंस ऑफ फंड मैनेजर। यह जानना थोड़ा मुश्किल काम है कि फंड मैनेजर को मार्केट का कितने साल का एक्सपीरियंस है, क्योंकि फंड के इन्वेस्टमेंट का पूरा प्लान फंड मैनेजर ही करता है। तो अगर उसको अच्छा एक्सपीरियंस है तो वो फंड जरूर मल्टीबैगर बन सकता है। और चौथे नंबर पे आता है एनएवी, यानी कि नेट असेट्स वैल्यू। हालांकि एनएवी किसी mutual fund की ग्रोथ तो डिसाइड नहीं कर पाती, लेकिन यह जरूर देखा गया है कि हाई एनएवी वाले mutual fund की ग्रोथ लो एनएवी वाले mutual fund से कम होती है। और इस लिस्ट में पांचवें नंबर पे आता है एक्सपेंस रेशियो। एक्सपेंस रेशियो किसी भी mutual fund की एक प्रकार की फीस होती है जो उस फंड को मैनेज करने वालों की सैलरी और एडवर्टीजमेंट जैसी चीज़ों में खर्च की जाती है। एक्सपेंस रेशियो जितना कम होता है mutual fund investment के लिए उतना अच्छा माना जाता है। अधिकांश तौर पर 0.50 टू 0.80% तक के एक्सपेंस रेशियो वाले Mutual Funds को अच्छा माना जाता है। और सिक्स नंबर पे आता है एयूएम, यानी कि assets under management. Assets under management का मतलब होता है कि उस mutual fund में कितने पैसा इन्वेस्ट किया गया है। एयूएम ज़्यादा होने का मतलब यह निकलता है कि इन्वेस्टर को उस mutual fund में ज़्यादा भरोसा है। और सातवें नंबर पे आता है एग्जिट लोड। एग्जिट लोड का मतलब होता है कि आपको अपने इन्वेस्टमेंट को विड्रॉ करने के लिए कितनी फीस पे करनी पड़ेगी। कम एग्जिट लोड वाले mutual fund ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। आजकल ज़्यादातर mutual fund का एग्जिट लोड लगभग जीरो के बराबर होता है। अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहें तो कमेंट में ज़रूर बताएं। आपके लाइक्स हमको इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं, तो please like, share and subscribe.